अच्छे और मज़ेदार म्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब देखाई देती है बिग बॉस के घर में हर दिन नई नई चीजे देखने को मिल रही है दिन बर दिन बिग बॉस हाउस में सदस्यों के बीच लड़ाई जगड़ा और गाली गलोज का दौर बढ़ता ही जा रहा है कल आपने देखा कि बिग बॉस द्वारा दिये गए लगजरी बजट टॉस्क की वजह शिल्पा और विकास के बीच फिर शेती की नूप चोंख हुई वैशे इन दोनों के बीच जगड़ा घर में इंट्रीशे पहले स्टेज पर ही शुरू हो गया था अब दर्शक भी इन दोनों के इस नफरत भरे रिष्टे को देखकर मजे लेने लगे हैं लेकिन विकास ने अब एक बार फिर लड़ाई जगड़ेशे परिशान होकर एक शौकन कदम उठा लिया है विकास ने एक बार फिर घर शे बाहर भागने की कोशिश की यहां तक कि वो शोग को छोड़ने के लिए इसकदर आमादा हो गए हैं कि वो इसके लिए दो करोड की पेनल्टी भी भरने को तयार हैं दरसल इस हफ़ते घर में हुए लक्चरी बजट टास्क में विकास और शिलपा शिंदे की टीम आमने सामने थी जैसा कि आपने देखा इस टास्क में विकास गुपता जीत हुई विक बॉस ने विकास को इस टास्क को जीतने के बदले कैप्टनेसी का मौका दोबारा पाने की शर्त रखी थी लेकिन घरवालों ने विकास को ना चुनकर कैप्टेंसी के लिए बेना फशा को चुना यहां तक तो फिर भी ठीक था लेकिन बताया जा रहा है कि विकास तब पूरी तरह शे बॉक ला गये जब टास्क में सबशे खराब प्रदर्शन करने वालों में विकास का नाम लिया गया घरवालों के इस फैसले के बाद बो आग बबूला हो गये इसके बाद विकास ने घर शे भागने का फैसला कर लिया जैसा कि आपको पता ही है कि इस शे पहले भी शिलपाशिंदे के साथ लड़ाई के बाद भी उन्होंने घर शे भागने की कोशिश की थी अब reports के मुताबिक घर का एक दरवाजा खुला देख कर एक बार फिर शे विकास ने उस दरवाजे के बाहर भागने की कोशिश की. विकास ने जैशे ही भागने की कोशिश की तो बिग बॉस ने उनहें रोड़ दिया और conflict you game भूस दिया और confession room में बुलाया. जिसके बाद बिग बॉस ने उन्हें अपने फैसले पर दोबाराशे विचार करने को कहा, अब विकास ने क्या फैसला लिया ये देखना दिल्चस्प होगा अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस विडियो को देखने के लिए धन्यवाद